अब अनिल, आइए ग्राहक की जरूरतों को हल करना सीखें।
हाँ मैम, क्या आप बता सकती हैं कि ग्राहक की जरूरतों को हल करने के क्या मापदंड हैं?
मैं इस क्षेत्र की कुछ आवश्यकताओं का वर्णन करती हूँ। ग्राहकों की जरूरतों का हल करने के लिए सबसे पहले कोई भी कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए। दूसरा, ग्राहक के धैर्य की जांच करने के लिए लगातार इंटरनल और एक्सटर्नल कम्युनिकेशन होना चाहिए। अगला चरण ग्राहक को उत्पाद के बारे में शिक्षित करता है और साथ ही ग्राहक को उत्पाद को खरीदने के बाद अपनाने में मदद करता है। कुछ अन्य आवश्यकताएं हैं आदर्श ग्राहक की पहचान करना, फिर ग्राहकों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखना। यह जांचने के लिए कि सभी ग्राहक आपके उत्पादों के साथ सहज हैं, आपको एक सक्रिय सर्विस संरचना की आवश्यकता है। फिर आपको संचार यानी कम्युनिकेशन की रणनीतियों को तैयार करने की आवश्यकता होगी। संचार रणनीतियों का निर्माण ग्राहकों की प्रतिक्रियाओं और ग्राहकों की शिकायतों, सुझावों का उपयोग करके किया जाता है। इससे आपको ग्राहकों की आवश्यकताओं को समझने में मदद मिलेगी। ग्राहक की पहचानी गई जरूरतों को हल करके उनका लाभ उठाना चाहिए। व्यवसाय प्रोडक्ट इनोवेशन के माध्यम से ग्राहकों की जरूरतों को पूरा करने की कोशिश करते हैं, जबकि सभी ग्राहकों को ऐसे समाधानों की आवश्यकता नहीं होती। उन्हें यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में कम्युनिकेशन द्वारा इनकंसिस्टेंट आवश्यकताओं का निर्माण ना करें और यह सुनिश्चित करें कि ग्राहक को इस बात की जानकारी हो कि प्रोडक्ट या सर्विस उनकी किन आवश्यकता को पूरा कर सकता है। हालांकि कंपनियों को ग्राहक संबंध बनाने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन उन्हें ऐसा केवल उन ग्राहकों के साथ करना चाहिए जो व्यवसाय के लिए मूल्यवान हो। यह भी ध्यान रखें कि सभी ग्राहक व्यवसाय के लिए महत्वपूर्ण नहीं होते, इसलिए उन ग्राहकों को पहचानने की जरूरत है जो लॉन्ग टर्म में मूल्यवान होंगे और उन्हें पेश किए जाने वाले उत्पाद की जरूरत हो सकती है। यह इस धारणा को सामने लाता है कि क्या ग्राहक प्रोडक्ट या सर्विस द्वारा प्रदान की जा रही वैल्यू के लिए भुगतान करने को तैयार है।